तो खुसरो जी की मुक्रियां मैं सुनाने वाली हूँ और ये जो मुक्रियां है ये मेरी सक्खियों के साथ उनके साथ मेरी बातचीत है गुफ्तगू है अपने साजन के बारे में तो जैसे यहाँ पे मेरी बहुत सारी खूबसूरत बहुत सारी मेरी खूबसूरत सक्खियां है तो मेरी दस सक्खियों से मैं एक गुफ्तगू करूँगी और उसके बाद वो बताएंगे मुझे कि मेरे साजन कैसे है रात समय वह मेरे आवे भोर भय वह घर उठी जावे यह अच्रज है सबसे न्यारा ए सक्खि साजन ना सक्खि तारा नंगे पाउ फिरन नहीं देद पाउ से मिटी लगन नहीं देद पाउ का चूमा लेत निपूता ए सक्खि साजन ना सक्खि जूता वह आवे तब शादी होए उस बिन दूजा और ना कोई मीठे लागे वाके बोल ए सक्खि साजन ना सक्खि धोल जब मांगू तफ जल भरी लावे, मेरे मन की तपन भुझावे, मन का भारी, तन का छोटा, ऐ सखी साजन, ना सखी लोटा बेर बेर सोवत ही जगावे, ना जागू तो काटे खावे, व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, ऐ सखी साजन, ना सखी मक्की अती सुरंग है रंग रंगी लो, हे गुडवन्थ बहुत चटकी लो, राम भजन बिन कभी न सोता, क्यों सखी साजन, ना सखी तोता अर्थ निशाव आया भाउन, सुन्दर्ता बरने कभी कौन, निर्खत ही मन भयो अनन्द, क्यों सखी साजन, आगे आगे बोलो ना सखी चंद ना सखी नीर बिन आय सब ही सुक भूले, आय ते अंग अंग सब फूले, सीरी भाई लगावत चाती, क्यों सखी साजन, ना सखी पाती बहुत बहुत धन्यवाद प्रणा पन्यवाद